क्या 15 अक्टूबर से खुल जाएंगे स्कूल्स? क्या कोचिंग भी हो सकेंगी ओपन? क्या बिना वैक्सीन के बच्चों को स्कूल भेजना उचित होगा? क्या स्कूल में हो पाएगी बच्चों की पूरी सुरक्षा CORONAVIRUS से? इस समय जब ना ही कोई वैक्सीन और ना ही कोई दवा Corona की उपलब्ध है बाजार में, तो क्या अभिभावक ऐसे माहौल में बच्चों को स्कूल भेजेंगे? और यदि नहीं भेजते हैं तो क्या होगी उनकी भूमिका अपने बच्चे से जुड़े इस अहम फैसले को लेने में? तो इन सब सारे सवालों का जवाब जानेंगे, पर उसके पहले वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और अगली मुलाकात के लिए सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, घंटी को भी ज़रूर दबाइएगा। Hello friends, welcome to Ritu's font. और आइए शुरू करते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने अनलॉक 5 की गाइडलाइंस जारी कर दी हैं, जिसके अनुसार राज्य सरकारें 15 अक्टूबर से स्कूल ओपन कर सकती हैं। सरकार ने राज्य सरकारों को अपने विवेकानुसार COVID-19 की स्थिति को देखते हुए यह फैसला लेने की अनुमति दी है। गाइडलाइंस के अनुसार स्कूल में बच्चों को भेजने का अंतिम निर्णय पेरेंट्स का ही होगा। बच्चे स्कूल तभी जा सकेंगे जब उनके पेरेंट्स अपनी लिखित सहमति स्कूल को देते हैं कि वो चाहते हैं कि अब उनका बच्चा स्कूल जाके अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करे। स्कूल या कोचिंग्स को अल्टीमेटली ओपन करने का निर्णय स्कूल या उस संस्थान का ही होगा। वो अपने एरिया की स्थिति के अनुसार और COVID-19 की स्थिति के अनुसार सुरक्षा के मायनों को ध्यान में रखते हुए स्कूल या कोचिंग को ओपन कर सकते हैं या बंद कर सकते हैं। इन सब के बाद भी यदि कोई स्टूडेंट ऑनलाइन पढ़ना चाहता है तो बजाय स्कूल जाने के वह पूर्णतः स्वतंत्र है घर पे ही पढ़ाई करने के लिए। ई लर्निंग के सारे ऑप्शन हमेशा खुले रहेंगे, इसमें किसी को भी कोई आपत्ति नहीं हो सकती। इसलिए बच्चा घर पे ही पढ़ाई करता रहेगा, उसके अटेंडेंस को लेकर भी उस पर कोई दबाव नहीं डाला जा सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजिएगा और अगली मुलाकात के लिए सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.